प्रतिशत से वीवीआई प्रश्न को डिस्कस करने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, सबसे पहले प्रश्न को पढ़ के अच्छा से समझ लेना है। तीन लीटर चीनी के घोल में जिसमें 40 प्रतिशत चीनी है, एक लीटर पानी डालने पर नए घोल में कितने प्रतिशत चीनी होगी? तीन लीटर का घोल है और उसमें 40 प्रतिशत चीनी है, तो सबसे पहले आपको चीनी का मात्रा निकाल लेना है। तो तीन लीटर का 40 परसेंट करेंगे तो चीनी का मात्रा निकल जाएगा। तो सबसे पहले आपको चीनी का मात्रा निकाल लेना है और मैं तीन तरीका बताऊंगा, तीनों तरीका को सीख लीजिएगा, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहले जीरो काट लेते हैं, इसके बाद दो दूना चार, दो पचे दस, तो चीनी का मात्रा कितना है? तीन दूना छः बटे पाँच, यानी कि चीनी का मात्रा इतना है। अब आपको निकालना है प्रतिशत में, तो प्रतिशत में कैसे निकालेंगे समझने का प्रयास कीजिए। तो चीनी का मात्रा कितना है? छः बटे पाँच है, तो बटे में टोटल घोल लेना है। घोल कितना है? तीन लीटर चीनी का घोल है। तो अब इसमें क्या बोला है, एक लीटर पानी डालने पर नए घोल में कितने प्रतिशत चीनी होगी? तो बटे में आपको क्या लेना है, नया घोल, यानी कि चेंज होने के बाद घोल कितना है। तो पहले कितना था, तीन लीटर चीनी का घोल था, अब उसमें एक लीटर पानी और मिला दिए तो घोल कितना हो गया, चार लीटर। तो आपको यहां पर बटे में चार लीटर रखना, यानी कि नया घोल। इसके बाद सौ से गुना कर दीजिए तो प्रतिशत में बदल जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर आप चाहेंगे तो इसको काट लीजिए सबसे पहले। तो यहाँ पर पच्चीस चौके सौ ये कट चुका है। अब यहाँ पर क्या है, छः बटे पाँच और गुने में पच्चीस है, पाँच से काटेंगे तो पाँच पचे पच्चीस और इसको गुना करेंगे तो छः पचे तीस, यानी कि तीस परसेंट। तो क्या बोला था इसमें, नए घोल में कितने प्रतिशत चीनी होगी, यानी कि तीस प्रतिशत चीनी होगी। देख लीजिए कहां पर है, ग ऑप्शन सही है। अब दूसरा तरीका समझने को प्रयास कीजिए, एक बार अच्छा से सीखिए, समझिए, सीखने का प्रयास कीजिए, रटने का प्रयास नहीं करना है, सीखने का प्रयास करना है। तो सबसे पहले आपको चीनी का मात्रा निकालना है, तो इस बार भी मैं चीनी का मात्रा ही निकालूंगा सबसे पहले। तो क्या करेंगे, तीन लीटर का चालीस प्रतिशत चीनी है, तो आप इसी रूप में रहने दीजिए, प्रतिशत को हम प्रतिशत में ही रहने दिए, यहां पर काटकूट नहीं किए। तो चीनी कितना है, इतना है। अब आपको क्या करना है, तो प्रतिशत में निकालना है ना, प्रतिशत में कितना है, तो प्रतिशत में निकालने के लिए आपको क्या करना है, बटे में नया घोल को रखना है। तो नया घोल कितना है, क्योंकि इसमें एक लीटर पानी और मिला रहा है, तो पहले से तीन लीटर और एक लीटर पानी मिला दिए तो कितना हुआ टोटल, चार लीटर हुआ। अब आपको यहां पर क्या करना है, यहां पर चार रखना है, मैंने चालीस मिस्टेक्स रख दिया। अब प्रतिशत में बदलना है ना, तो प्रतिशत में अब बदलने के लिए यहां पर सौ से गुना नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ प्रतिशत है, इसीलिए इस चीज को आप समझ लीजिए। तो अब क्या करेंगे, प्रतिशत को रहने दीजिए, क्योंकि आपको तो प्रतिशत में ही लाना है ना। तो आपको क्या करना है, तीन गुने चालीस और बटे चार कर देना, प्रतिशत तो प्रतिशत रहेगा क्योंकि प्रतिशत में लाना है। तो यहां पर क्या करेंगे, इसको काटिए तो कितने बार में कटेगा, यानी कि दस बार में कटेगा, तो दस या तीस, यानी कि तीस परसेंट यहां पर भी राइट आंसर आ गया। अब एक चीज और समझिए, अब तीसरा का तरीका समझिए। तो आपको क्या करना है इस तरह का प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, तो जितना घोल है, जैसे तीन लीटर घोल है ना, तीन लीटर चीनी के घोल, तो आपको तीन लीटर ले लेना है। इसके बाद समझना है कि इसमें कितना चीनी है, तो इसमें चालीस प्रतिशत चीनी है, तो आपको यहाँ पर चालीस रख देना है और बट्टे में क्या लेना है, नया घोल। तो नया घोल कितना है, क्योंकि एक लीटर पानी और मिला दिए तो नया घोल चार लीटर हो गया, तो यहाँ पर आपको चार रख देना है और चार से काटिए तो यहाँ पर दस और दस गुना तीन तो कितना होगा तीस, यानी कि तीस परसेंट इसका राइट आंसर है। तो ये तीन तरीका आप सीख लिए। अब चलते हैं अगला प्रश्न, और अगला जो प्रश्न है इसी तरह का है, सेम क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अंतर होगा घोल में। देखिए इसमें क्या बोला है, चीनी तथा पानी के बारह लीटर घोल में चार परसेंट चीनी है, घोल को गर्म करके वाष्प द्वारा दो लीटर पानी उड़ा दिए जाने पर शेष घोल में कितने प्रतिशत चीनी होगी। तो अब आपको क्या करना है, जैसे इससे पहले मैं तीन तरीका बताया, तीन तरीका में कौन सा तरीका आपको अच्छा लगा। देखिए एक तरीका है जो सबसे आसान है, बारह लीटर घोल है ना, तो बारह लीटर घोल है और उसमें कितना परसेंट चीनी है, चीनी है ना, तो चार परसेंट चीनी है, तो यहाँ पर चार रख दीजिए और बटे में नया घोल। तो नया घोल क्या होगा, तो पहले तो बारह लीटर घोल था, अब दो लीटर पानी को वाष्प द्वारा गर्म करके उड़ा दिया जाता है, तो कितना बचेगा, दस बचेगा ना, तो यहाँ पर दस रख दीजिए, बारह चौके अड़तालीस, तो यहाँ पर बारह चौके अड़तालीस और बटे में दस है, दस से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, फोर पॉइंट आठ होगा ना, यानी कि इतना प्रतिशत चीनी है, फोर पॉइंट एट प्रतिशत चीनी है, ग ऑप्शन सही है। अगर दूसरा तरीका आप यूज करते तो क्या करते, जैसे बारह लीटर में चार परसेंट चीनी है तो बारह लीटर का चार परसेंट चीनी, यानी कि इतना चीनी है। अब आपको क्या करना है, इसी में इसी में आपको क्या कर देना है, नया घोल से डिवाइड करना है, यानी कि बटे में। अब आपको क्या करना है, जैसे चीनी का मात्रा निकाल लिए तो अब आपको प्रतिशत में निकालना है, तो प्रतिशत में निकालने के लिए आपको बटे में नया घोल रखना होगा। तो नया घोल कितना होगा, पहले से बारह लीटर था, दो लीटर पानी को उड़ा दिया गया तो अब दस लीटर बचेगा। तो प्रतिशत में बदलने के लिए यहाँ पर हम लोग सौ से गुना करते थे, लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी प्रतिशत में है तो आपको सौ से गुना करने का जरूरत नहीं है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, तो सबसे पहले इसको गुना करेंगे, यहाँ पर प्रतिशत है चालीस नहीं समझिएगा, ये प्रतिशत है, तो बारह चौके अड़तालीस हो गया और दस से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर पॉइंट पड़ेगा, तो इतना प्रतिशत राइट आंसर आ चुका है। या आप क्या करेंगे, सीखने का प्रयास कीजिए, या आप क्या करेंगे, सबसे पहले बारह लीटर का चार परसेंट आप इस तरीके से निकालिए सबसे पहले। जैसे यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो पच्चीस चौके सौ, और अब तो नहीं कटेगा ना, तो कितना आया बारह बटे पच्चीस, यानी कि इतना चीनी है। तो चीनी है तो अब क्या करेंगे, प्रतिशत में निकालने के लिए इतना तो चीनी है, तो प्रतिशत में निकालने के लिए चीनी का मात्रा बटे टोटल घोल, यानी कि नया घोल। तो नया घोल कितना है, बारह लीटर में दो लीटर पानी को उड़ा दिया गया तो दस लीटर बचाना, और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करेंगे, ये काम करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहला काम देखिए सबसे पहला काम इसको यहाँ से काट लेते हैं, या एक बार समझिए, यहाँ पर समझ लीजिए। तो यहाँ पर कितना है, 10 लीटर है ना। देखिए इसको पहले सीधा करिए, ये है ना, ये नीचे में आ जाएगा तो 12, और ये तो ऑलरेडी नीचे में है तो ये 25 भी नीचे आ जाएगा। इस तरीके से आप एक बार समझ लीजिए तो अच्छा रहेगा। जैसे 25 चौके 100 हो गया और 12 चौके 48 और 10 से डिवाइड करेंगे ना तो इतना इतना प्रतिशत आ गया। मतलब कि मैथ से खेलने के लिए सीखिए, अगर जिस दिन खेलने के लिए सीख गए ना तो उस दिन आपका मैथ बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और मैथ से कभी भी डर नहीं लगेगा। अब आगे जो प्रश्न आने वाला है बीबीआई प्रश्न है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसी तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है, आपने कभी एग्जाम दिया होगा तो आपको देखने को मिला भी होगा। देखिए इस तरह का प्रश्न है और इसमें मैं एक ही तरीका बताऊंगा जो कि सबसे आसान मुझे लगा है। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक करिएगा। 300 ग्राम चीनी के घोल में 40% चीनी है, इसमें कितने ग्राम चीनी और मिलाई जाए कि नए घोल में 50% चीनी हो। जो सबसे आसान तरीका मैं समझता हूं उसको मैं बता देता हूं, समझने का प्रयास कीजिएगा। तो कितना है 300 ग्राम चीनी के घोल में, तो सबसे पहले आपको 300 ग्राम आपको लिख लेना है। इसके बाद इसमें कितना चीनी है, इसमें 40% चीनी है। तो अब यहां पर आपको क्या लेना है, गुना में वो समझने का प्रयास कीजिए। इसमें 40% चीनी है और कितना चीनी होने की बात बोला है, तो नीचे में देखिए बोल रहा है कि कितने ग्राम चीनी और मिलाई जाए कि नए घोल में 50% चीनी हो जाए। 40% चीनी है और 50% होने की बात बोला है, तो 40% और 50% में कितने का अंतर है, 10 का अंतर है ना। तो यहां पर आपको 10 लेना है, बटे में क्या लेना है उसके बारे में समझिए। तो क्या बोला है, कितना होने की बात बोला है, 50% होने की बात बोला है। तो आपको नीचे में यानी कि बटा में क्या करना है, तो 100 माइनस 50 करना है। 50% होने की बात बोला है तो आपको क्या करना है, 100 माइनस 50 करना है। तो यहाँ पर 50 ही होगा ना, लेकिन यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, 100 माइनस 50, और यहाँ पर क्या लिखे हैं, 50 माइनस 40। क्लियर है? तो ये चीज समझिएगा। तो सबसे पहले इसको काट लीजिए, इसके बाद पाँच छह तीस, इसको काट दीजिए एक जीरो, यानी कि 60 ग्राम चीनी और मिलाना होगा, तो कितना हो जाएगा, 50% हो जाएगा। तो ये तरीका है जो बहुत ही आसान है और कम समय में बन जाएगा। लेकिन दूसरा तरीका, इसको आप आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर समझिएगा, 300 ग्राम में चीनी कितना है, 40% है ना, तो 40% सबसे पहले निकाल के देखिए, तो दो जीरो कैंसिल, चार तिया बारह, कितना है, 120 ग्राम है। तो अब समझने का प्रयास कीजिएगा, तो पानी कितना है, तो तीन सौ, तीन सौ में 120 चीनी है, तो पानी कितना होगा, वाटर कितना होगा, यहां पर समझिएगा। तो वाटर कितना हो जाएगा, 180 होगा ना, 180 होगा। तो क्या बोला, 50% होने का ना, तो 50% होने का तो चीनी आपको मिलाना है, तो चीनी का मात्रा ना बढ़ेगा। तो 50% का मतलब है कि दोनों बराबर बराबर, तो दोनों को बराबर करने में इसमें कितना घट रहा है, यानी कि ये 180 है तो इसमें कितना घट रहा है, यानी कि 60, 60 अगर इसमें मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा ना, तो दोनों 50-50 हो जाएगा। 50% होने की बात बोला है तो आपको इसमें क्या करना होगा, 60 ग्राम मिलाना होगा। ये भी आप कर सकते थे, यानी कि 60 ग्राम मिलाने से क्या होगा, 50% हो जाएगा। तो लेकिन कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास कीजिए, यहाँ पर 50% बोला है इसीलिए आप इस तरीका से आसान तरीके से बना सकते हैं। लेकिन इसमें आपको 32%, 33%, 25% बोल दिया, 30% बोल दिया तो वहां पर आपको दिक्कत होगा। तो इसी मेथड को आप यूज करेंगे, दो चार बार आप यूज करके देखिए, दिमाग में बैठ जाएगा, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा और आसान भी है। एक चीज है, समझने का प्रयास कीजिए। अगला प्रश्न चार नंबर, अब यहां पर देखिए सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है तो अब यहां पर समझिएगा, पानी और अल्कोहल के 400 ml घोल में, 400 ml घोल कितना है, 400 ml का है। तो मैं सबसे आसान तरीका जो बताया था उसी को मैं बता रहा हूं। तो 400 ml का घोल है, तो अब यहां पर क्या करेंगे, इसमें अल्कोहल कितना है, 15% अल्कोहल है और कितना होने की बात बोला है, तो 32% होने की बात बोला है। तो 32% और 15% का अंतर को लेना है, तो 32 में 15 घटा के देख लेते हैं, एक दाएं दस, तो बारह, बारह पाँच, सॉरी सात पाँच बारह ना, सात बचेगा, यहाँ पर दो, दो में से एक तो एक, यानी कि सत्रह, तो यहाँ पर आ गया सत्रह। तो पंद्रह परसेंट और बत्तीस परसेंट के अंतर को यहाँ पर रखेंगे। बटे में क्या लेंगे, मैंने क्या बोला था, कितना परसेंट होने की बात बोला है, बत्तीस परसेंट होने की बात बोला है कि बोला है कि इसमें कितना शुद्ध अल्कोहल और मिला देंगे कि बत्तीस परसेंट हो जाएगा। तो आपको बटे में क्या लेना है, सौ माइनस बत्तीस लेना है। तो सौ माइनस बत्तीस करके देख लीजिए, आपको वहां पर लिखने की जरूरत नहीं है, इधर भी आप करके डायरेक्ट रखिए। तो एक दाएं दस, एक दाएं दस, दस में से दो तो यहाँ पर आठ और यहाँ पर नौ है, नौ में से तीन तो यहाँ पर छः, छः तीन नौ होता है, तो यहाँ पर सिक्सटी एट। यही काम करना था, आंसर आ गया। तो देख लीजिए सत्रह चौके अड़सठ होता है ना, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह चौके अड़सठ, तो सत्रह चौके अड़सठ, इसके बाद चार से काट दीजिए, चार एकम चार और दो जीरो, यानी कि सौ एम एल या ग्राम है जो भी है, एम एल है ना, शुद्ध अल्कोहल मिलाया जाए कि नए घोल में बत्तीस परसेंट अल्कोहल हो जाए, तो 100 एम एल और मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, बत्तीस परसेंट हो जाएगा। पहले कितना था, पंद्रह परसेंट अल्कोहल था, लेकिन अगर उसमें 100 एम एल अल्कोहल, शुद्ध अल्कोहल और मिला देंगे तो उसमें बत्तीस परसेंट अल्कोहल हो जाएगा। तो ये जो तरीका है ना, इसको आप प्रैक्टिस करिए, दो बार तीन बार चार बार प्रैक्टिस करिए, बहुत ही आसान तरीका है और सबसे कम समय में आंसर लाने वाला तरीका है। अगर अच्छा लगा होगा तो कमेंट में लिख के बताइए और लाइक जरूर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।